आज की कहानी है दुष्ट बगुला और केकड़ा पूरा पूरा दिन भूखा रहना पड़ता था। अरे बगुला भाया क्या बात है आप मचलियों पकड़ने के बजाए रो क्यूं रहे हैं। उसकी बात सुनकर बगुला रोते रोते बोला। क्या बताऊं केकड़े भाई। मुझे अपने की पर बहुत पच्चतावा हो रहा है। अपनी भूख मिटाने के लिए मैंने आज तक न जाने कितनी मचलियों को मारा है। मैं कितना स्वार्थी था। लेकिन आज मुझे इस बात का एहसास हो गया है और मैंने यह वचन लिया है कि अब मैं एक भी मचली का शिकार नहीं करूंगा। बगुले की बात सुनकर केंकड़े ने कहा आरे ऐसा करने से तो तुम भूखे मर जाओगे। इस पर बगुले ने जवाब दिया किसी और की जान लेकर अपना पेट भरने से तो भूखे पेट मर जाना ही अच्छा है भाई। वैसे भी मुझे कल जियोतिशी बाबा मिले थे और उन्होंने मुझसे कहा कि कुछ ही समय में बारा साल के लिए बारिश नहीं होगी और सूखा पढ़ने वाला है जील में पहले से ही बहुत अधिक पानी नहीं है और बहुत जल्द बारिश की कमी के कारण जील बहुत केंकडा यह खबर सुनकर हैरान रह गया कि उन पर क्या बीतेगी और उसने ने जाकर यह बात तालाब के सभी जीवों को बता दी यह खबर सुनते ही हर कोई घबरा गया उन्होंने बगुले पर विश्वास किया क्योंकि वह बिल्कुल भी मचली पकड़ने की कोशिश नहीं से खूबसूर्ती से ढकी हुई है जील में इतना पानी है कि अगर 24 साल तक बारिश नहो तो भी यह नहीं सूखेगी हम सभी उस तालाब में जाकर रह सकते हैं मैं एक-एक को अपनी पीठ पर बैठा कर वहाँ छोड़ कर आ सकता हूँ उसकी यह बात सुनकर सारे जानवर खुश हो गए उसने पहले ही उनका विश्वास जीत लिया था इसलिए वे उसके चारों और एकत्र हो गए और अनुरोध किया कि वे उन्हें एक-एक करके दूसरी जील पर ले जाएं और उन्हें बचाएं दुष्ट बगुला अपनी य कई बार वह एक बार में दो जीवों को ले जाता और भर पेट भोजन करता फिर वह कुछ देर बाद जील पर लोटता और जूटे संदेश सुनाता कि वे दूसरी जील में कैसे खुश हैं उस चटान पर उस जीवों की हड़ियों का धेर लगने लगा था बगुला अपने मन उस किसी न किसी को ले जाते हो लेकिन मैं ही आपका पहला दोस्त हूं कृप्या मेरी जान बचाने के लिए मुझे दूसरे जील पर ले चलो यह सुनकर बगुला खुश हो गया उसने मन ही मन सोचा हर दिन मचली खाके उप गया हूँ यह अच्छा है कि बदलाव के लिए मु उसने तुरंत बगुले से पूछा अरे बगुला भाया, ये हड़ियां किसकी हैं और जील कितनी दूर है उसकी बात सुनकर बगुला जोर-जोर से हसने लगा और बोला कोई जील नहीं है और ये सारी तुम्हारे साथियों की हड़ियां हैं जिन्हें मैं खा गया इन सभी हड़ियों में अब तुम्हारी हड़ियां भी शामिल होने वाली है जब बगुले ने सच कबूल किया तो केकड़े ने अपने मजबूत पंजों से बगुले की गर्दन पकड़ ली कुछ ही देर में बगुले के प्रार निकल गए इसके बाद केंकड़ा लोट कर जील के पास गया जील के अन्य जलिय जीव उसे वापस आया देखकर आश्चर्य चकित रह गए वे उत्सुक हो गए और सभी प्रश्न पूछने लगे तब उसने अपने बाकी साथियों को सारी बात बताई ये सब सुनकर उन सभी ने कैंकड़े को उनकी जान बचाने के लिए बहुत धन्यवाद दिया तो दोस्तों इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें आख बंद करके किसी पर विश्वास नहीं करना चाहिए और मुसीबत के समय भी संयम और बुद्धिमानी से काम करना चाहिए धन्यवाद दोस्तों इस प्यारी कहानी को सुनने के लिए अगर आपने यह कहानी पसंद की हो तो कृप्या लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल बी हाइव टून्स को सब्सक्राइब करें जाज करें अगर श्यारी काम करें